दोस्तों, पिछले 10-15 दिन में दो बार मेरा माइक मुझे धोखा दे चुका है, तो आज मैंने सब चेक कर लिया है, अभी तक तो सब कुछ ठीक है। उम्मीद है आपको आज अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल जाएगी। बताना मुझे कमेंट्स में आपको आज की ऑडियो कैसी लग रही है। अब अगर मैं बात करता हूँ वीडियो के बारे में, तो आज मैं बात करूँगा टॉप टेन टॉपिक्स की, जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाले हैं। बहुत कुछ है आपके लिए आज की वीडियो में। हमारा पहला टॉपिक है सैमसंग की तरफ से, Samsung Galaxy M thirty one S. आप सब जानते हैं ये फ़ोन आपको थर्टी जुलाई को देखने को मिल जाएगा। इसको लेकर बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन चल रही है कि यहाँ पर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। अब जो ये इमेज आप देख रहे हैं, इसको देखकर लग रहा है यहाँ पर होगा साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर, जैसे कि आपको मिला था Realme 6 Pro या फिर Poco X2 में। अब ये इमेज देखकर तो ऐसा ही लग रहा है, बाकी कंफर्म होगा ये थर्टी जुलाई को कि आपको यहाँ पर मिलता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर या फिर साइड में। आपको दोनों में से कौन सा चाहिए बताना मुझे कमेंट्स में। मुझे तो दोनों से कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये फ़ोन काफ़ी कम प्राइस पे आपको मिलेगा और यहाँ पर आपको फ्लैगशिप लेवल के फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। हमारा अगला अपडेट भी सैमसंग की तरफ से है, सैमसंग गैलेक्सी एम फिफ्टी वन। ये फ़ोन भी आपको जल्दी देखने को मिल सकता है। अब देखने वाली बात यह रहेगी क्या ये रहेगा ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन, क्योंकि यहाँ पर होने की उम्मीद है स्नैपड्रैगन सिक्स सेवेंटी फाइव, जैसे आपको मिला था सैमसंग एम फोर्टी, तो उसका सक्सेसर इसको आप बोल सकते हैं एम फिफ्टी वन को। तो एम फोर्टी में आपको मिला था सिक्स सेवेंटी फाइव, वो भी आपको मिल रहा था ऑफलाइन मार्केट में स्मार्टफोन। पहले वो ऑनलाइन लॉन्च हुआ था, लेकिन कुछ टाइम बाद वो ऑफलाइन में शिफ्ट कर दिया गया था। तो उम्मीद है ये भी आपको मिलेगा ऑफलाइन मार्केट में, या फिर अगर ये ऑनलाइन आता है तो इसका प्राइस बहुत ही अग्रेसिव होने वाला है इंडियन मार्केट में। देखते हैं बाकी क्या होता है। उम्मीद है कि ये आपको मिलेगा पंद्रह हज़ार से कम की रेंज में। कुछ और कंफर्म होते ही मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद अगला अपडेट भी है सैमसंग की तरफ से। तो सैमसंग काफ़ी न्यूज़ में रहता है आजकल। सैमसंग का सबसे सस्ता फाइव जी फोन आपको देखने को मिल सकता है। इसके कुछ और लीक्स भी सामने निकल के आ चुके हैं। सर्टिफिकेशन पे ये फोन लिस्ट हुआ था और ये फोन है Samsung A forty two five G. ऐसा सुनने में आ रहा है ये रहेगा सैमसंग का बजट फाइव जी स्मार्टफोन, मतलब कि सबसे सस्ता फाइव जी फोन इंडिया में या फिर बाहर भी आप इसको बोल पाएंगे। बैटरी निकल के आई है यहाँ पर four eight six zero M H की आपको देखने को मिल सकती है, ट्वेंटी फाइव वोल्ट फास्ट चार्जिंग के साथ। बस यहाँ पर डाउट चल रहा है प्रोसेसर को लेकर कि प्रोसेसर यहाँ पर आपको कौन सा देखने को मिलेगा। जैसे कि बोला जा रहा है सबसे सस्ता फाइव जी फोन रहेगा, तो मुझे लगता है यहाँ पर आपको एक्सिनोस का ही प्रोसेसर मिलेगा, नया प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट के साथ, और इसका प्राइस जो है बीस हज़ार की रेंज में भी आपको मिल सकता है, ऐसा सुनने में आ रहा है। इंडिया में देखते हैं ये किस प्राइस पे लॉन्च किया जाएगा। अभी आपको इंडिया में मेरे अकॉर्डिंग तो जरूर से देखने को मिलेगा, वो भी बहुत ही जल्दी, क्योंकि अब पच्चीस हज़ार में OnePlus Nord आपको देखने को मिल रहा है, जहां पर आपको मिल रहा है फाइव जी का सपोर्ट। तो ऐसे में काफ़ी ब्रांड्स हैं जो कि उस प्राइस पे अपना फाइव जी फोन लॉन्च जरूर करेंगे। अदरवाइज OnePlus Nord को टक्कर देना बहुत ही मुश्किल रहेगा सभी ब्रांड्स के लिए, because of five G. Future proof है OnePlus Nord five G support के साथ। इंडिया में आप जानते हैं फाइव जी भी आपको एक डेढ़ साल में देखने को मिलने वाला है, तो ऐसे में बहुत ही जल्दी सभी ब्रांड्स कुछ ना कुछ धमाल करेंगे पच्चीस से तीस हज़ार की रेंज में।
5G support के साथ। आगे बढ़ने से पहले एक बात, देखो यार, आप मेरे बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं। जिन्होंने मेरी ये वीडियो देखी है My Journey वाली, उन्हें पता है मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा हूँ। बाकी अगर आप मेरे बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं, मेरे कज़न ने एक ये पोइम लिखी है मेरे लिए, पहले तो इनको थैंक यू सो मच, मुझे ये सुनकर काफ़ी अच्छा लगा, सारी पुरानी यादें ताज़ा हो गई। आप भी ये ज़रूर सुनिएगा, आपको ये सुनकर मेरे बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा, इंटरेस्टिंग बातें। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, सुनकर बताओ कि आपको वो पोइम कैसी लगी। मैं वहाँ पर सारे कमेंट्स रीड करने वाला हूँ, वहाँ पर भी दिखा दो अपनी ताकत, बरसा दो अपना प्यार, दबा दो Subscribe का बटन यहाँ पर भी और वहाँ पर भी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। इसी के साथ Xiaomi का भी एक और लीक निकल के आ चुका है। इसका आपको एक फ़ोन देखने को मिलेगा जहां पर आपको मिलेगी एट जी बी रैम और MediaTek Dimensity eight twenty series का प्रोसेसर फाइव जी सपोर्ट के साथ। सुनने में आ रहा है इंडिया में भी ये फ़ोन आपको जल्दी देखने को मिलेगा। Redmi 10X Pro इस फ़ोन का नाम होगा बाहर की मार्केट में। इंडिया में देखना होगा किस नाम से ये फ़ोन लॉन्च किया जाता है। क्या ये रहेगा Redmi Note 10? क्या लगता है आपको? मेरे अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ तो आपको धमाल देखने को मिलने वाला है Xiaomi की तरफ से भी इंडियन मार्केट में, क्योंकि पिछले दिनों में आप जानते हैं Xiaomi की तरफ से जो भी फ़ोन लॉन्च हुए हैं उनमें उतना मज़ा नहीं आया, चाहे वो Redmi Note 9, Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max, ये फ़ोन उतने अच्छे से कम्पीट नहीं कर पाए मार्केट में, क्योंकि सेम प्राइस पे उनसे बेटर फ़ोन्स ऑलरेडी ऑलरेडी अवेलेबल थे। जैसे कि Redmi Note 9 Pro Max के साथ में बैठे हैं Poco X2, जहाँ पर है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, और जो Redmi Note 9 है 12,000 में, वहाँ पर अब लॉन्च हो चुका है 13,000 में Realme 6i, जो कि बेटर है Redmi Note 9 के कंपैरिजन में। और जो Redmi Note 9 Pro है 14,000 में, 14-15 हज़ार में, उसके सामने आ चुका है Poco M2 Pro, वो भी कहीं ना कहीं बेटर है Note 9 Pro के कंपैरिजन में। तो ऐसे में अब Xiaomi जो भी लॉन्च करेगा इंडियन मार्केट में, वो रहेगा इंडिया के लिए मुझे लगता है गेम चेंजिंग स्मार्टफोन। सेम हमने देखा था Redmi Note 7 Pro के टाइम पे भी। Redmi Note 7 Pro इकलौता फ़ोन था उस प्राइस पे वैसे फीचर्स के साथ। अभी भी आपको इकलौता फ़ोन मिलेगा MediaTek Dimensity 820 के साथ इंडियन मार्केट में, ऐसी प्राइस सेगमेंट में, क्योंकि इससे पहले आपको उस प्राइस पे Redmi की के सीरीज देखने को मिलती थी। अब के सीरीज पोको ने ले ली है, पोको लॉन्च करते हैं के सीरीज को रीब्रांड करके। तो ऐसे में Xiaomi को भी कुछ ना कुछ तो चाहिए उस प्राइस सेगमेंट में, मतलब कि 20,000 की रेंज में है। तो ऐसे में ये फ़ोन मेरे अकॉर्डिंग जल्दी आपको मिल सकता है। अब Xiaomi कुछ करेगा तो Realme कैसे चुप बैठेगा? यहाँ पर दोनों में रेस रहेगी कौन अपना 5G phone सबसे पहले इंडिया में लॉन्च करता है। V5 लॉन्च है चाइना में 27 जुलाई को। ये फ़ोन उम्मीद की जा रही है अगस्त सितंबर तक आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा। बाकी अभी ओप्पो ने भी चाइना में लॉन्च किया है Oppo A72 MediaTek Dimensity 720 processor के साथ, यहाँ भी आपको मिलता है 5G।
इसका प्राइस है चाइना में उन्नीस बीस हज़ार के आसपास। अब ओप्पो ने लॉन्च किया मीडियाटेक डायमेंसिटी 720, तो रियलमी चुप कैसे बैठेगा? दोनों एक ही है, आप सब जानते हैं। तो रियलमी की तरफ से मेरे अकॉर्डिंग आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 720 का फ़ोन जल्दी देखने को मिल जाएगा, इंडिया में भी और चाइना में भी। जो रियलमी का वी फाइव आने वाला है, यहाँ पर तो आपको मिलने वाला है मीडियाटेक डायमेंसिटी 800। जो 720 है वो आपको इससे भी कम प्राइस पे देखने को मिलेगा। देखने वाली बात यह रहेगी इंडिया में क्या पहले लॉन्च किया जाता है और किसकी तरफ से, इसका हम वेट करते हैं। हमारा अगला अपडेट है नोकिया की तरफ से। नोकिया के अपकमिंग स्मार्टफोन्स के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। चार फोन हैं जो कि आपको जल्दी देखने को मिल जाएंगे। नोकिया 9.3, 7.3, 6.3 और 8.2 इंडियन मार्केट में। बाहर ये पहले ही लॉन्च हो चुका है स्नैपड्रैगन 765G के साथ। ये फ़ोन भी सुनने में आ रहा है धमाल मचा देगा इंडियन मार्केट में। जो नोकिया का 8.1 है वो आपको पच्चीस छब्बीस सताईस हज़ार की रेंज में इंडिया में देखने को मिला था काफ़ी टाइम पहले। वहाँ पर था स्नैपड्रैगन 710। उस टाइम पे ये प्रोसेसर बहुत ही नया था इंडियन मार्केट के लिए। ऐसे ही जो स्नैपड्रैगन 765G है ये भी इस टाइम पे नया ही है इंडियन मार्केट के लिए। सिर्फ आपको OnePlus Nord और एक और फ़ोन देखने को मिल रहा है वीवो का इस प्रोसेसर के साथ। तो ऐसे में नोकिया पीछे कैसे रह सकता है, क्योंकि नोकिया तो है नॉन चाइनीज़ ब्रांड जिसकी आजकल काफ़ी डिमांड बढ़ चुकी है। तो ये उम्मीद की जा रही है आपको थर्टी थाउजेंड की रेंज में देखने को मिल सकता है नोकिया 8.2 इंडियन मार्केट में। यूरोप में इसका प्राइस काफ़ी ज़्यादा है, बट इंडिया में एग्रेसिव प्राइस पे ये लॉन्च किया जाएगा, ऐसे लीक्स निकल के आ रहे हैं। कंफर्म होते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। नोकिया के जो ये फ़ोन आएंगे ये रहेंगे ऑफलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन, तो प्राइसिंग आपको यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा ही देखने को मिलेगी। जो नोकिया के ऑनलाइन सेंट्रिक पॉपुलर स्मार्टफोन्स थे उनके सक्सेसर अब तक लॉन्च नहीं किए गए हैं, कि चाहे वो नोकिया 6.1 प्लस या फिर 5.1 प्लस, दोनों ही फ़ोन ये काफ़ी सही थे अपने प्राइस पे। मुझे उम्मीद है जल्दी नोकिया ऑनलाइन स्मार्टफोन्स पर भी फोकस करेगा ऑफलाइन के साथ साथ। क्या आप भी ऐसा चाहते हैं? बताना मुझे कमेंट्स में। इसके बाद अगर हम एसएस की बात करते हैं तो आपके लिए बैड न्यूज़ है। जैसे मैंने आपको काफ़ी टाइम पहले बता दिया था कि जो आर ओ जी 2 है वो अब आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अब आपको आर ओ जी 3 देखने को मिल चुका है। अब ये बात कंफर्म हो रही है जो आर ओ जी 2 है वो इंडिया से डिसकंटिन्यू होने वाला है। आपको आर ओ जी 3 ही परचेज करना पड़ेगा अगर आपको चाहिए एसएस का फ्लैगशिप वाला गेमिंग स्मार्टफोन। वैसे मैं आपको इसकी वीडियो दे चुका हूँ, वो आप चेक कर सकते हैं। कमाल का फ़ोन है, इतना मैं आपको बोल सकता हूँ, मज़ा आ जाएगा आपको यूज़ करने का। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेक कर लेना। चलिए अब बात करते हैं OnePlus के बारे में। यहाँ पर आपके लिए एक बैड न्यूज़ है। OnePlus ने एक्सीडेंटली यूजर्स का डेटा लीक कर दिया है। पिछली बार नवंबर में भी ऐसा हुआ था, अब फिर से ये चीज़ देखने को मिल चुकी है। ईमेल आईडी कुछ लीक हुई थी OnePlus की तरफ से।
मुझे लगता है यार इतनी बड़ी कंपनी के साथ ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसी गलती, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। हमें लगता है जो OnePlus है वो काफ़ी सिक्योर है बाकी चाइनीज स्मार्टफोन ब्रांड्स के कंपैरिजन में, तो ऐसे में जब ऐसी चीज़ें सामने आती हैं तो बहुत ही अजीब लगता है। अब क्या हमें OnePlus पे भी ट्रस्ट नहीं करना चाहिए? हमारा डेटा यहाँ पर भी सेफ नहीं है। देखते हैं इसको लेकर OnePlus क्या कहता है। बाकी जो भी है ये बहुत ही गलत है, किसी भी ब्रांड की तरफ से ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बाकी अगर मैं बात करता हूँ व्हाट्सएप के बारे में, तो यहाँ पर आपको जल्दी एक अपडेट मिल जाएगा। काफ़ी दिन से बात चल रही थी इस अपडेट के बारे में, जिससे आप एक नंबर का व्हाट्सएप चार डिवाइस में यूज़ कर पाओगे। आपको एक लिंक का ऑप्शन मिल जाएगा, जो डिवाइस आप लिंक करोगे उस पर आप सेम नंबर से व्हाट्सएप यूज़ कर पाएंगे। तो मुझे ये फीचर काफ़ी सही लगा। ये अच्छी बात है कि आपको लिंक का यहाँ पर ऑप्शन दे रखे हैं, जिससे आप डिसाइड कर पाएंगे किस फ़ोन में आपका व्हाट्सएप चलेगा और किस में चल रहा है, वो सब भी आप वहाँ पर देख पाएंगे। अगर आप चाहते हैं किसी फ़ोन से व्हाट्सएप को उड़ाना तो अपने प्राइमरी फ़ोन से ही आप उसको उड़ा सकते हैं लिंक पे क्लिक करके। मुझे ऐसा लग रहा है ये सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। बाकी जैसे ही अपडेट आ जाएगा मैं आपको डेमो दिखा दूंगा कैसे ये चीज़ काम कर रही है। ओनर की मैं बात करता हूँ तो ओनर की मैजिक बुक 15 आपको जल्दी देखने को मिलने वाली है। 31 जुलाई को इसका लॉन्च है, ऑफिशियली ये चीज़ कंफर्म हो चुकी है। ये भी सुनने में आ रहा है कि ये रहेगा अपने प्राइस पे बेस्ट लैपटॉप, बिल्कुल स्लिम डिजाइन रहेगा इसका और साथ में जो फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको कमाल के देखने को मिल जाएंगे। जैसे आपको एप्पल का प्रीमियम लैपटॉप मिलता है वैसे लैपटॉप आपको ये मिलेगा मिड बजट सेगमेंट में, मतलब कि चालीस पचास हज़ार की रेंज में। लैपटॉप के लिए मैं इसको बजट ही कहूँगा। भाई अगर आप चाहते हैं मैं भी इस लैपटॉप को रिव्यू वगैरह करूं इस चैनल पे तो आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। अगर आप चाहेंगे तो मैं ये परचेज जरूर करूंगा, मुझे ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिली होगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.